नमस्कार आप देख रहे हैं विराट 24 नियूज मैं कोजा सरगना पीपल रावा के पूर पार्षद भारत का बेटा है वहीं सरगना पीपल रावा के कंजडेरे से पकड़ा गया उसने डेड़ साल इन दौर से एक हजार गाड़ियां चुराने की बाद भी सुईकार की है उसने बताया कि उसका गिरो चोरी की गाड़ियां गड़ो या जाड़ियों में चिपा देता था बाद में गैरेट संचालक और मेकैनिकों 5-8000 रुपे में बाइक के पार्ट या पूरी बाइक ही बेच देते थे डेरे से चोरी की 12 गाड़ियां बरामद हुई हैं गिरो के अब भी दस से जादा बदमास फरार बताये जाते हैं। वहीं बदमासों ने बताया कि समत खेड़ी का एक बदमास उन तक कस्टमर की डिमांड पहुचाता था कि किस कमपनी की पाइक चाहिए। उसकी डिमान पर ये लोग कार या बस से इन दौर आते इन्हें पुलिस चेकिंग की भी पूरी जानकारी होती थी। उनके हटते ही ये लोग शहर में एंट्री करते थे। वहीं पुलिस कमिशनर हरी नरायट चारी ने बताया कि विजयनगर, रसूरिया, खजराना, तिलकनगर इलाकों से बाइक चोरी की घटनाए सामने आ रही थी। खजराना और विजयनगर पुलिस के हथे गैंग का गुरगा योगेज हंडा चड़ गया। वो अपने तीन साथियों के साथ दो बाइक पर आ रहा था, फुलिस को देखकर हथियार लहराया, उसके तीन साथी भाग निकले, लेकिन उसके निसान देही पर पीपल रावा में कंजर डेरे पर दबिस की गई, तो सरगना सचिन को भी गिरफतार कर लिया गया। आपको बता दे कि इस गैंग के लोग एक दूसरे को कोड़ वर्ट से बुलाते हैं, कंजर गैंग के सदस, एक दूसरे को आटी बीम एके जैसे गैंग से पुकारते हैं, सचिन का छोटा भाई संजू भी भाईखी चुराता है, दोनों ही लंबे समय से घर से अलग रह रहे ह वही पुस्ताच में ये भी पता चला कि इन दौर के अलावा भुपाल से भी वो गाडिया चुराते थे, दोनों शेहरों से उनके गाउं तक आने के लिए हाईवे है, जिससे चोरी में आसानी होती थी, उनके निशारे पर नई गाडिया होती थी, गाउं पहुंचते ही, व सामान चोरी करते और उसे प्रदेश के बाहर बेच देते थे, देवाज जिले के धानी घाटी में बांदल और अमरकंजर की ग्याग का आतंग था, तबाम बड़ी ख़बों के लिए रहे हैं विराट 24 ने उसमशका, खुल गया, खुल गया, खुल गया, आपके शहर में सर् के लिए हॉल उपलब्ध है, ओनलाइन ओडर के लिए संपर्क करें 9039033661 पर, पता याद रखें, स्काई रेस्टोरेंट विश्वे विद्याले रोड, लोटस टावर, खुटे ही, रीवा